मैं जानना चाहता हूं सर कि UTTAR PRADESH के परिप्रेक्ष्य में वर्तमान में जो कुछ भी राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक माहौल है, यूपी में आप bjp और अपोजिशन की तैयारियों में एक दूसरे के मुकाबले कहां पर पाते हैं?
देखिए ब्रजेश जी, मुझे लगता है कि मैं अभी प्रवक्ताओं को सुन रहा था और प्रवक्ता अपना धर्म ही निभा रहे थे। ये बड़े ने, मुझे लगता है कि जो इंडिया गठबंधन है उसके बड़े लोग तय करेंगे कि कौन किस सीट पे लड़ेगा, किसको कितनी सीटें मिलेंगी।
जी।
हालांकि ये लड़ तो रहे ही हैं, अस्सी सीटों पर लड़ेंगे, ये तय बात है। लेकिन जहां तक तैयारियों की बात है, इंडिया गठबंधन एज ए गठबंधन, एक गठबंधन के तौर पर जनता के बीच अभी जाने की शुरुआत उसकी नहीं हुई है। और इस तरफ से आप देखें तो स्ट्रैटेजिकली bjp को एज है। bjp as a Bharatiya Janata Party, as a NDA गठबंधन जनता के बीच कार्यक्रम कर रही है।
जी।
बाकी जो दल हैं इंडिया के घटक दल जो हैं वो अपने अपने स्तर पर तो जनता के बीच जा रहे हैं, लेकिन as a as an alliance as an alliance वो जनता के बीच नहीं है। अलायंस का नेता कौन होगा, अलायंस के कार्यक्रम क्या होंगे, अलायंस जनता तो जो ये अपने अपने वोट बैंक को एनर्जाइज तो कर रहे हैं, क्योंकि उसकी इनको ज़रूरत है, क्योंकि ये इनका आधार इनका आधार है चुनाव लड़ने का, जो जहां मजबूत होगा वहां से लड़ेगा।
जी।
तो उसके लिए ज़रूरी है अपने कैडर को एनर्जाइज करना। ये अपने कैडर को तो एनर्जाइज कर रहे हैं, लेकिन वोटर को नहीं कर रहे हैं। BJP as a political party voter को एनर्जाइज कर रही है। modi की गारंटी कितनी सही कितनी गलत ये बहस का विषय हो सकता है, लेकिन modi की गारंटी वोटर्स के बीच एक मुद्दा है।
हम्म। जी। एक परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं ना सर, परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं।
modi के वायदे वोटर के बीच एक इशू है। वो वोटर अपने कैडर को भी देखिए, वो कैडर को भी एनर्जाइज कर रहे हैं और वोटर को भी एनर्जाइज कर रहे हैं।
ट्रू।
इंडिया गठबंधन एज ए गठबंधन ना तो अपने वोटर को एनर्जाइज कर पा रहा है, ना अपने कैडर को एक करके एक जो मोनोलिथिक बनता है कि भाई कांग्रेस का वोटर, सपा का वोटर, ये मजबूत पार्टियां, आरएलडी अपने बेल्ट में मजबूत है, सपा पूरे UTTAR PRADESH में मजबूत है, कांग्रेस का हर जगह एक वोट बैंक है, लेकिन as a India alliance, as a India alliance इनका कोई कार्यक्रम अभी प्रदेश में नहीं है। As a India alliance voter के बीच इनका वोटर्स आउटरीच का कोई प्रोग्राम नहीं है। तो यहां मैं मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को एज है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी सबसे संवाद कर रही है, वोटर से भी कर रही।
क्या इन लोगों में पॉलिटिकल ट्रस्ट की डेफिसिट है? क्या राजनीतिक विश्वास एक दूसरे पर कम है अलायंस पार्टनर्स में, इस कारण इनको विलंब हो रहा है एजेंडा तय करने में, कार्यक्रम तय करने में और सीट बंटवारे पर?
नहीं, देखिए, मुझे देखिए डेफिसिट तो नहीं है, अगर डेफिसिट होता तो ये लोग एक साथ बैठकर बात नहीं करते। डेफिसिट को ये लोग, डेफिसिट था लेकिन चार बार ये मिले हैं, इन्होंने कम किया है, अपने डेफिसिट को कम किया है, नज़दीक आए हैं, लेकिन जो जहां से मजबूत है वो वहां से लड़ेगा। ये जो क्राइटेरिया है उस, उस क्राइटेरिया से देखें तो हर जगह कांग्रेस को त्याग करना पड़ेगा। वेस्ट बंगाल में ममता मजबूत है, वो कांग्रेस को कह रही है हम आपको एक सीट देंगे, दो सीट देंगे। बिहार में नीतीश लालू वो कांग्रेस को चाहते हैं कि कांग्रेस उनकी मर्जी पे चले।
सर, लचीले रहने के अलावा कांग्रेस के पास अब विकल्प क्या बचा है?
उत्तर कोई विकल्प देखिए, अगर कांग्रेस त्याग करेगी तो गठबंधन चलेगा। UTTAR PRADEsh में सपा के रहमो करम पर है कांग्रेस, झारखंड में जेएमएम के रहमो करम पर होगी। ये उनके जो सहयोगी हैं वो मान रहे हैं, रहमो करम पर होगी या नहीं होगी ये कांग्रेस का मसला है।
जी हम्म।
लेकिन जो ये मजबूती से लड़ने वाली बात है उस पर क्राइटेरिया पर अगर देखें आप घिस के, तो हर दल चाहता है, पंजाब में, दिल्ली में आम आदमी पार्टी चाहती है कांग्रेस त्याग करे। तो ये जो तीन चार स्टेट हैं हिंदी काउ बेल्ट के, राजस्थान, मध्य प्रदेश,
सर, त्याग करेंगे तभी तो दिल्ली वाली गद्दी की तरफ दावा कर पाएंगे ना, बिना त्याग के कहाँ करें, क्योंकि दिल्ली गद्दी आएगी तो कांग्रेस के हाथ ही, इन लोग के हाथ कहाँ आने वाली है, इनको तो कुछ मिल जाए यही बहुत होगा।
लेकिन त्याग करने में ऐसा, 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 ऐसा ना हो ब्रजेश जी कि त्याग करते करते सिमट जाएं, क्योंकि हर जगह तो त्याग ही करना है।
<laughs> ये भी संभव है। थैंक यू सर, शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहे।
अब उनके लिए त्याग।